हेलो मैं देखने जा रहे हैं टीबी इस एक लेटेस्ट अपडेट है उसके बारे में हम इंफॉमेशन देंगे देखने के लिए धामलकर टीबी जो के आता है हादपसर में पुने में इसका एक पूरा वाक एरौन रिवीउ इसके सारी इसका मिल जाएगी वीडियियो को ईंट देखिये चैनल को शब्सक्राइब जरूर कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए तो लेट्स गो डाइग इंट इंट वीडियो थैंक यू अलो फ्रेंड्स जैसे के आप देख सकते हैं हमारे सामने है TVS & Talk 125 मैट हेलो कलर में सो काफी अट्रेक्टिव लगता है इसमें काफी सारे कलर ओप्शन भी अवेलेबल हाली में एक मैट सिलवर कलर भी लॉंच हुआ है जो भी काफी प्रेमियम लगता है तो ओवररल इसमें आपको स्टिकर्स मिलते है काफी फ्रेंट में जो हेड्लैम्प है वो हैलोजन का आता है और नीचे LED डियारेल आता है इसमें तो गाड़ी काफी अट्रेक्टिव लगती है किसी भी एंगल से देखो तो साइड में आपको 125cc का बैजिंग मिलता है स्पोर्टी ग्राफिक्स के साथ ग्रे कलर का पैनल दिया है साइड में तो बाड़ी इसका फाइबर का है फिर भी गाड़ी का वेड़ जो है के साथ गाड़ी मिलती है तायर साइज आप देख सकते है 110 by 80 का टायर साइज दिया गया है और 12 इंच के ऐलोई फ्रेंट और रियर दोनों आते है इसमें कोई कॉस्ट कटिंग नहीं की गई है तो यह काफी अच्छी बात है आगे का डिस ब्रेक है आपको पेटल डिस ब्रेक मिलता है जो की 220 mm का है तो ब्रेकिंग परफोर्मस भी गाड़ी का काफी अच्छा है तो डिस ब्रेक का इस टाइप के आपको आप अच्छे में देखने को मिलते है तो साइड लूप भी काफी गाड़ी का अच्छा है आपको यहाँ पे टीवेस रेसिंग का बैजिंग देखने को मिलता है तो यह काफी अच्छी बात एक स्पोर्टी नेचर दिखाई देता है 155 mm का ग्राउं क्लियर्स दिया गया है और वेट जो है इसका 116 kg का दिया गया है सो बाकी स्कूटर के साब से वेट थोड़ा ज्यादा है बट मैनेजेबल है तो रियर में आप देख सकते है इसका एंजिन जो है वो थ्री वाल टेकनोलोजी के साथ रता है 124.79 cc का एंजिन है जो की जनरेट करता है 9.4 ps power at 7500 rpm और 10.5 mm का टॉर्क at 5500 rpm गाड़ी काफी एंजेंसी है वो लगब कंपनी क्लें 47 kmpl है बट 42-45 के बीच में आप एक्सपेक्ट कर सकते है आराम से रियर का सस्पेंशन आप देख सकते हैं है है यह यह भी काफी कमफर्टेबल सस्पेंशन देगा है इसमें तो ओर रियर का आप ब्रेक देख सकते है ड्रम बेक मिलता है मैंने आपको 130 mm का और मैंने आपको जिस्ता से बताया बेकिंग पर्फॉर्मस भी इसका काफी अच्छा है रियर का जो टायर है वो भी काफी ब्रॉड दिये गया है 110 by 80 section दिये गया है इसमें 12-inch के ऐलोईज तो एलोईज का डिजाइन भी काफी प्रेमियम लगता है इसमें और गाड़ी किसी भी एंगल से देखी जाए तो गाड़ी काफी प्रीमियम लगती है रियर से एक बार आपको लूप देख सकते हैं गाड़ी का अट्रेक्टिव लगती है एलीडी टेल लैंप्स आते है और इंडिकेटर में जो बल्ब जाते है वो आपको नॉर्मल हैलोज 65,000 आपको लगबग 79-80,000 मिल जाएगा तो शुरूम मैं आपको नंबर दे दिया हूँ वहाँ पे आप कॉल करके एंक्वरी कर सकते है एक्जेक्ट प्रैस के लिए तो यहाँ पे आपको काफी अच्छा फीनिश मिलता है कारबन फाइबर टाइप जो गाड़ी के लूप को काफी हैंस कर देता है तो आपको एक्जॉस्ट जो है वह भी स्पोर्टी एक्जॉस्ट दिये गया है तो एक्जॉस्ट की बारे में आपको एक्जॉस्ट साउंड है वह हम वीडियो के एंड में देखेंगे तो रियर का जो फुटपेग है वह भी काफी अट्रेक्टिव द दिए गई है इसमें सो मैं अप्रेलिया पर जो बैठा था तो उसका सीट मुझे थोड़ा हाड लगा था एस कंपेर टू दिस तो यह सीट काफी मुझे अच्छी लेगी और गाड़ी के लुक्स काफी अच्छे है आगे का जो फुट बोर्ड है वो डिसेंट है ज्यादा भी नहीं कहूंगा क्योंकि सुजु की बगमें में इससे काफी ज्यादा स्पेस मिलती है आपको आगे हुक मिलता है आपको और सीट के नीचे भी एक और हुक मिल जाता है है आपको सीट और फ्योड ओपन करना होगा तो यहां पर अंडर सीट जो इसका स्टोरेज है वह देख सकते हैं यहां पर आपको बूट लैंप मिल जाता है विद चार्जिंग सॉकेट यह काफी अच्छा और करमिनेंट फीचर है आप नाइट के समय इसका यूज आसनी से क हेलमेट आजाएगा हाफ फेस तो आराम से बेट जाएगा इसमें लेकिन बड़ा हेलमेट रहेगा तो थोड़ी दिक्कत आएगी तो ओवरल काफी प्रैक्टिकल है वो इसका बूट स्पेस्ट भी और इसका जो फ्यूल का लीड है यह एक्स्टर्नल दिया गया है यह काफी अच्छा हो जाता है रेंज बड़ जाती गाड़ी की ऐलुमिनियम के ग्रैब रेल से वह भी काफी अच्छे है तो इगनिशन स्विच ओन करने के बाद आपका लीड डिस्प्लेई ओन हो जाता है इसमें जो डिस्प्लेई है वो काफी अच्छा है और एक लस्वीड जुदेख सकते हैं यहां जैसा पर आपाची में जाओ लिए कर दिए गया है और चौर्श इस गोंड्रक निखे कनेखर ही जी मोड्स वगर चेंज कर सकते हैं स्ट्रीट मोर लैब टाइमर वगर इसमें दिया गए बहुत सारे फीचर्स है यह आप गाड़ी जब टेस्ट राइड लेने जाओगे तो आप एक बार चेक आउट कर सकते हैं तो गाड़ी काफी अच्छे है काफी प्रेमियम फीचर्स के साथ आती है इसमें और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ आप मोबाइल कर सकते हैं इसके साथ जिसके लिए आपको टीवेस का आप डाउनलोड करना पड़ता है आपको नोटिफिकेशन टाम-टाम मिलते रहते हैं आपके मोबाइल में आपको जीपेस का भी थोड़ा बहुत नोटिफिकेशन द्लागें इंजीन खील स्विच भी काफी प्रिम्यम फ्रिल देता है गाड़ी में और काफी हैंडी फीचर है एक और काप ब्रेक को लोग कर स करता है जिससे कि आपकी गाडी हिले के नहीं जब आप पार्क कर रहे हुए तो इसका exhaust note सुन लेते हैं तो इसका exhaust note काम करता है तो काफी अच्छा इसका exhaust note सुन लेकिन थोड़ा बहुत वाइबरेशन आपको रियर में मिल जाएंगे तो ओर रल गाडी का रिव्यू मुझे गाडी काफी अच्छी लगी है आप बताए आपको गाडी कैसी लगी वीडियो कैसे लगा तो आप कमेंट करके मुझे पूच सकते हैं ताट सिट